कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि सभी कुशल मंगल से होंगे। बात करते हैं विदेश जाने के योग की। जी हाँ, अक्सर आपके मन में यह विचार आता होगा कि क्या मैं विदेश जा पाऊंगा, क्या Videsh me naukri कर पाऊंगा। तो आपको बताना चाहूंगा कि आप चाहे जितना प्रयास कर लें, जब तक आपकी जन्मपत्रिका में ग्रहों की स्थितियां सही नहीं होंगी विदेश जाने के लिए, तब तक आप विदेश नहीं जा पाएंगे। और यदि ग्रहों की स्थितियां बढ़िया हैं, विदेश जाने के लिए योग बन रहे हैं, तो आप थोड़ा भी प्रयत्न करेंगे तो आप विदेश जा सकते हैं, चाहे विदेश यात्रा के लिए हो या फिर Videsh me naukri करने के लिए हो। और पुराने ज़माने में विदेश जाना अच्छा नहीं माना जाता था, क्योंकि लोग जो एक बार घर से बाहर चले गए तो जरूरी नहीं कि वे कभी भी वापस आ पाए, यह निश्चित नहीं होता था। साधन भी अच्छे नहीं थे, परंतु आज के दौर में विदेश जाना एक स्टेटस सिंबल माना जाता है कि वह व्यक्ति विदेश होकर आया, वह व्यक्ति Videsh me naukri करता है। तो आइए जानते हैं कि क्या आपकी जन्मपत्रिका में ऐसे योग बन रहे हैं जो आपको विदेश ले जा सकते हैं या Videsh me naukri दिला सकते हैं। एक एक करके सभी पर बात करेंगे। तो आप अपनी जन्मपत्रिका उठा लीजिए और जो भी मैं ग्रहों की स्थितियां बता रहा हूं वह एक एक करके आप उसमें देखिए, स्वयं ही जान जाएंगे कि क्या विदेश के योग हैं या नहीं हैं। आइए चलते हैं। तो किसी भी जन्म पत्रिका में, किसी भी लग्न कुंडली में यदि लग्न भाव के स्वामी अर्थात प्रथम भाव के स्वामी, जिसको लग्नेश बोलते हैं, लग्नेश एकादश भाव में चले जाएं, लग्नेश एकादश भाव में चले जाएं और नवम भाव यहां पर शुक्र विराजमान हो और नवम भाव के स्वामी दसम भाव में चले जाएं, तो यह स्थिति विदेश व्यक्ति को अवश्य ले जाती है। पुनः देखिए, किसी भी लग्न कुंडली में जो लग्न के स्वामी हैं वे एकादश भाव में चले जाएं और नवम भाव में शुक्र हो और नवमेश अर्थात नवम भाव के स्वामी दसम भाव में हो, तो विदेश जाने की संभावना बनती है।
एक बात और बताना चाहूंगा कि किसी भी जन्मपत्रिका में जो द्वादश भाव होता है अर्थात बारहवां भाव, वह विदेश यात्रा को दिखाता है। जो नवम भाव होता है वह भी छोटी यात्रा को दिखाता है, उसका भी संबंध विदेश से होता है। जो अष्टम भाव है वह विदेश में परमानेंट सेटलमेंट को दिखाता है, परमानेंट निवास को दिखाता है। ऐसे तो और भी कई स्थितियां हैं, लेकिन विशेष तौर से यही है कि बारहवां भाव, नौवां भाव और आठवां भाव ये विदेश यात्रा के लिए हमें अवश्य देखना चाहिए। और चूंकि विदेश यात्रा एक लग्जरी का मैटर होता है, तो सुख समृद्धि, लग्जरियस लाइफ, ये सब शुक्र से आती है। तो यदि जन्म पत्रिका में शुक्र अच्छे हैं तो विदेश यात्रा की संभावना अत्यधिक बढ़ जाती है। तो आप आने वाले जो भी मैं योग बताऊंगा उसमें आप देखेंगे कि शुक्र का भी योगदान रहेगा। तो यदि आपकी जन्मपत्रिका में शुक्र अच्छी स्थिति में है तो भी आप विदेश जा सकते हैं। तो अभी ये पहला सूत्र क्या बताया मैंने, पहला योग कि लग्न के स्वामी एकादश भाव में हो और नवम भाव में शुक्र हो और नवम भाव के स्वामी दसम भाव में हो तो व्यक्ति विदेश जा सकता है। इसको उदाहरण से समझिए कि यहां पर यदि एक नंबर लिखा हुआ है तो मेष राशि हुई, इसके स्वामी हुए मंगल, ये मंगल एकादश भाव में विराजमान हो जाएं और शुक्र नवम भाव में हो। अब देखिए यदि यहां पर एक है तो यहां पर नौ आ जाएगा और नौ अर्थात धनु लग्न, धनु राशि, इसके स्वामी हुए गुरु, ये गुरु दसम भाव में चले जाएं तो यह स्थिति बन जाती है। देखिए लग्न के स्वामी मंगल यहाँ पर एकादश में है, शुक्र नवम भाव में है और नवम भाव के स्वामी गुरु दसम में चले गए हैं, दसम भाव में चले गए हैं, तो यह स्थिति विदेश जाने के लिए प्रेरित करेगी, आपको विदेश ले जा सकती है। अगले योग पर आते हैं। यदि लग्न कुंभ लग्न हो, अर्थात लग्न में ग्यारह नंबर राशि हो और वहां पर शनि विराजमान हो, लग्न में ग्यारह नंबर राशि हो, वहां पर शनि विराजमान हो और नवम भाव के स्वामी दसम भाव में हो, नवम भाव के स्वामी दसम भाव में हों, तब भी विदेश जाने के योग बनते हैं। अगला सूत्र, लग्न में 11 नंबर राशि हो और शनि केंद्र में कहीं बैठे हो। केंद्र कौन सा होता है? पहला भाव, चौथा भाव, सातवां भाव, दसवां भाव। तो शनि कहीं भी इनमें से विराजमान हो, कुंभ लग्न की जन्म कुंडली में शनि पहले, चौथे, सातवें या फिर दसवें किसी भी भाव में विराजमान हो जाए और मंगल द्वादश भाव में हो, मंगल द्वादश भाव में बैठे हों, तब भी विदेश जाने के योग बनते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर ये 11 नंबर राशि लग्न में अर्थात कुंभ लग्न की पत्रिका है तो यहाँ पर द्वादश भाव में 10 नंबर राशि अर्थात मकर राशि आएगी और मकर राशि में मंगल उच्च के होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। और यहाँ पर देखिए, मैंने आपको बताया था कि लग्न में शनि बैठे हों और 11 नंबर राशि हो, तो यह भी शश योग होता है। शश नामक पंच महापुरुष योग होता है, अत्यंत शुभ योग है। ठीक है, चलते हैं अगले सूत्र पर कि यदि शुक्र बारहवें भाव में हो, शुक्र बारहवें भाव में विराजमान हो और यहां पर 12 नंबर राशि लिखी हो, तब भी व्यक्ति विदेश जा सकता है, क्योंकि शुक्र बारहवें नंबर राशि में, शुक्र बारहवें भाव में वैसे भी अच्छा फल देते हैं, बारहवें भाव में शुक्र अत्यंत शुभ फल देते हैं और 12 नंबर राशि में है तो मीन राशि में शुक्र उच्च के होते हैं। शुक्र की अच्छी स्थिति है, जैसा कि शुरुआत में ही मैंने बताया कि शुक्र यदि आपकी अच्छी स्थिति में है तो विदेश जाने की संभावना बनती है और बारहवें भाव से तो वैसे भी विदेश यात्रा को देखा जाता है, तो यह भी विदेश योग ही है। अगले योग पर आते हैं कि राहु द्वादश भाव में विराजमान हो और यहां पर 3 नंबर राशि हो। 3 नंबर राशि होती है मिथुन राशि, बुध की राशि है, तो बुध की राशि में राहु विराजमान हो द्वादश भाव में, तो ये 4 नंबर राशि लग्न में आएगी। अर्थात कर्क लग्न वाले लोगों के लिए यह सूत्र है कि उनकी जन्म पत्रिका में द्वादश भाव में यदि राहु विराजमान होते हैं तो विदेश जाने की संभावना बनती है। अगले योग पर आते हैं कि यदि नवम भाव के स्वामी दसम भाव में और दसम भाव के स्वामी नवम भाव में हो तो यह बहुत बढ़िया योग होता है। व्यक्ति फ्रिक्वेंटली विदेश यात्रा करता है, विशेषकर कार्य क्षेत्र से संबंधित यात्राएं विदेश की करता है। तो यहाँ पर नवम भाव के स्वामी दसम में और दसम भाव के स्वामी नवम में हैं, तो व्यक्ति कार्य क्षेत्र से संबंधित फ्रिक्वेंट विदेश यात्रा कर सकता है, कई बार यात्राएं कर सकता है। अगले सूत्र पर आते हैं, अगले योग पर आते हैं कि जन्मपत्रिका में नवम भाव और द्वादश भाव, मैंने बताया कि ये दोनों और अष्टम भाव, ये तीनों विदेश यात्रा के लिए होते हैं। तो यहाँ पर यदि द्वादश भाव के स्वामी और नवम भाव के स्वामी, ये द्वादश भाव के स्वामी और नवम भाव के स्वामी, ये दोनों युति बनाकर लग्न में विराजमान हो जाएं या फिर नवम भाव में विराजमान हो जाएं या फिर द्वादश भाव में विराजमान हो जाएं, तो विदेश यात्रा की संभावना बनती है। उदाहरण ले लीजिए, यहां पर मान लिया यह मेष लग्न की पत्रिका है, तो यहां पर 9 नंबर राशि आएगी, यहां द्वादश भाव में 12 नंबर राशि आएगी। अब देखिए ये मेष लग्न की पत्रिका है, 1 नंबर राशि लग्न में, और मैंने क्या बताया कि द्वादश भाव के स्वामी यहाँ पर 12 नंबर राशि है। देखिए तो ये गुरु, इनके मीन राशि हुई, इसके स्वामी हुए गुरु, गुरु। और 9 नंबर राशि नवम भाव में है, इसके स्वामी हुए, ये धनु राशि है, इसके स्वामी भी गुरु ही हुए। और यदि अब चूंकि दोनों के स्वामी एक ही हैं तो क्या होगा, गुरु अब चाहे लग्न में विराजमान हो जाए, चाहे नवम भाव में विराजमान हो जाए, चाहे द्वादश भाव में विराजमान हो जाए, तो यह विदेश यात्रा की अच्छी संभावना को दर्शाता है। इसी प्रकार कुछ और उदाहरण ले लीजिए। मान लीजिए यहाँ पर 2 नंबर राशि लिखी हुई है, तो 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 और 1। अब देखिए क्या मैंने बताया कि नवम भाव के स्वामी और द्वादश भाव के स्वामी, द्वादश भाव में 1 नंबर राशि है, इसके ये मेष राशि हुई, इसके स्वामी हुए मंगल। और नवम भाव में 10 नंबर राशि है, यह मकर राशि है, स्वामी हुए शनि। तो मंगल और शनि युति बनाकर चाहे लग्न में विराजमान हो, चाहे मंगल और शनि युति बनाकर नवम भाव में हो, या फिर मंगल और शनि युति बनाकर द्वादश भाव में हो तो यहाँ पर विदेश योग की संभावना होती है। अब आप कहेंगे कि यहाँ तो एक नंबर राशि है शनि, शनि एक नंबर राशि में नीच के होते हैं, फिर कैसे होगा? ध्यान रहे यहाँ पर विदेश यात्रा की बात है, विदेश में जाने की बात है, तो ये नीच के होंगे तो भी योग बनेगा, नीच के होंगे तो भी योग बनेगा। कैसा फल होगा वहां जाने पर वह बात की बात है। विदेश यात्रा ये अवश्य कराएंगे। तो इस प्रकार से आज हमने कई चीजों को देखा और यह जाना कि किसी भी जन्मपत्रिका में जो द्वादश भाव है, नवम भाव है और अष्टम भाव है, विशेष तौर से विदेश यात्रा के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। शुक्र की अच्छी स्थिति होना भी अत्यंत आवश्यक है। कोई भी योग नहीं भी बन रहे हों, शुक्र आपके उच्च के हैं, बहुत बढ़िया स्थिति में हैं, तो भी आपको विदेश यात्रा करा सकते हैं। और ध्यान रहे कि जो भी योग बन रहे हैं, देश काल और परिस्थिति का भी विशेष ध्यान रखना है। कहने का तात्पर्य है कि योग तो बन रहे हैं, लेकिन आप प्रयत्न नहीं कर रहे हैं जाने के लिए, तो देश काल और परिस्थिति वहां पर लागू नहीं हो रही है, तो आप विदेश तक नहीं जा पाएंगे। तो योग बन रहे हैं, आप प्रयत्न करेंगे तो आप अवश्य विदेश जा सकते हैं, यदि ग्रहों की स्थितियां आपको सपोर्ट कर रही हों तो, और महादशा अंतर्दशाएं भी आपको सपोर्ट कर रही हों तो। तो आशा करता हूं कि यह कार्यक्रम आपको पसंद आया। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।